सभी साथियों और सम्मानीय मंच को गणतंत्रता दिवस और स्वाधीनता दिवस की हार्दिक मंगलमयी शुभकामनाएं। साथियों, जैसा कि आपसे मैंने कहा कि गणतंत्रता दिवस और स्वाधीनता दिवस दोनों की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज सारी चर्चा होगी कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बन के तैयार हो चुका था, लेकिन हम छब्बीस जनवरी को ये स्वाधीन अपना गणतंत्र दिवस मनाते हैं। गणतंत्रता दिवस मनाते हैं क्योंकि हमको अंग्रेज़ों ने उन्नीस सौ छियालीस में कहा कि आप एक अंतरिम सरकार बनाकर चलाएं। तो संविधान बनने में लगभग तीन साल का समय लगा था। उन्नीस सौ छियालीस में अंग्रेज़ों ने एक कैबिनेट मिशन भेजा भारत, जिसमें तीन सदस्यीय मंडल था। उन्होंने कहा कि हम मानते हैं कि आप स्वाधीन हो गए हैं, स्वाधीनता दिवस मनाते हैं, पर आप अपनी सरकार कैसे चलाएंगे? तो पाँच साल अब आप अपनी सरकार चलाकर बताएं और संविधान का निर्माण करें आप अपने। तो हमारे जो स्वतंत्र संग्राम सेनानी थे, इन सब लोगों ने मिलके एक अपनी अंतरिम सरकार बनाई। उस समय चुनाव नहीं हुए थे और संविधान निर्मात्री एक सभा का निर्माण किया, जिसके सदस्य थे तीन सौ नवासी। तीन सौ नवासी इसलिए कि उस समय भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश ये सारा एक हुआ करता था, इस कारण से इसमें तीन सौ नवासी सदस्य थे, थ्री एट नाइन। संविधान बनने लगा, लगभग तीन वर्ष लगे। इसमें तेरह समितियां, उप समितियां बनाई गईं, जैसे किसी को जल के विषय में, किसी को पर्यावरण के विषय में, तो किसी को सड़क के विषय में, किसी को व्यवसाय के विषय में, ऐसी अनेक समितियां कानून के विषय में, और एक ड्राफ्ट कमेटी बनाई गई, जिसके ड्राफ्ट कमेटी के जो चेयरमैन थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, जो हमारे भारत रत्न भी हैं इस समय। वो काफ़ी बुद्धिमान, ज्ञानवान और लॉ या कानून को जानने वाले थे। तो उन्होंने इतना सुंदर संविधान को अंतिम प्रारूप प्रदान किया कि वो आज सारे विश्व में तारीफ के काबिल है।
तो साथियों, मैं बता रहा था कि स्वाधीनता दिवस और गणतंत्रता दिवस एक कैसे हो गए। हमारा संविधान बन के तैयार हुआ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जबकि छब्बीस जनवरी हम मनाते हैं और गणतंत्रता दिवस बोलते हैं। तो हुआ क्या था कि उन्नीस सौ उनतीस से लेकर उन्नीस सौ तीस में हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने अपने भारत को ये कह के कि अब हम स्वाधीन हैं, स्वाधीनता दिवस मनाने लगे थे। तो उन्नीस सौ उनतीस से लेके लगातार उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ इकतीस ऐसे करके उन्नीस सौ पैंतालीस और छियालीस और उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास तक ये मनाया गया। अब संकट ये था, हमारे जो बुद्धिजीवी प्रबुद्ध स्वतंत्र संग्राम सेनानी थे, उन्होंने ये सोचा कि यार यदि हम छब्बीस नवंबर को ही ये संविधान दिवस मनाते हैं तो तीन बड़े त्योहार हो जाएंगे, क्योंकि हम पंद्रह अगस्त को मनाते हैं स्वतंत्रता दिवस और छब्बीस जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाते थे। तो उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना इन दोनों को एक साथ कर दिया जाए, क्योंकि बन तो गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन उसको थोड़ा सा डिले किया। इस पे दो सौ चौरासी लोगों के हस्ताक्षर हैं। तो आप ये सोच सकते हैं कि तीन सौ नवासी सदस्य थे तो बाकी कहाँ गए। तो तीन सौ नवासी सदस्यों में से उस समय मतलब चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ और पाकिस्तान का बंटवारा हो गया। तो पाकिस्तान के वो सदस्य कम गए और उसमें बचे दो सौ निन्यानवे सदस्य। तो दो सौ निन्यानवे में से भी कुछ की मृत्यु हो गई, जिसके कारण से दो सौ चौरासी लोगों के उस पर हस्ताक्षर, संविधान पे हमारे हस्ताक्षर हैं। इसके जो अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और इसके सलाहकार थे वो थे हमारे doctor B N Rao. B N Rao साहब बहुत ही प्रबुद्ध कानून के ज्ञाता, जिस प्रकार से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, इसी प्रकार से बी एन राव साहब भी इसमें सलाह अपनी समय समय पर देते रहते थे। हमारा जो संविधान है इसका वजन लगभग तेरह किलो, यानी लगभग इतनी मोटी पुस्तक हो जाती है। तो इसीलिए संविधान में लगभग सारे विषयों पर बहुत ही बारीकी से अध्ययन किया गया है। तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं जो बाद में ए बी सी डी जोड़कर चार सौ अड़तालीस हो गए हैं। आठ अनुसूची हैं जो बाद में बढ़ के बारह हो गई हैं। संविधान में इस प्रकार की व्यवस्था है कि लगातार संशोधन किए जा सकते हैं, यानी उसमें हमारे सांसद लोग बैठ के विचार विमर्श करके एक समिति बना के और उस पर जो बहुत से कानून या बहुत सी व्यवस्थाएं समय के हिसाब से बदल जाया करती हैं तो उनमें परिवर्तन होता रहता है। संविधान में मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य अलग अलग विस्तृत रूप से इनमें वर्णन किया गया है। हमारे जो मौलिक अधिकार हैं उनमें है समानता का अधिकार, यानी हर किसी को एक समान माना गया है हमारे संविधान में। स्वतंत्रता का अधिकार, हम पूर्णतः स्वतंत्र हैं। शोषण के विरुद्ध अधिकार, यानी हमारे यदि कोई शोषण कर रहा है तो हम ये अधिकार प्राप्त है संविधान के द्वारा कि हम उसके खिलाफ आवाज़ उठा सकते हैं। धार्मिक स्वतंत्रता है, भारत के रहने वाले सभी लोगों को अपने अपने धर्म के प्रचार प्रसार करने की छूट है, बस संविधान का उल्लंघन ना होता हो। धार्मिक स्वतंत्रता का भी हमारा एक मौलिक अधिकार है। संस्कृति और शिक्षा भी मौलिक अधिकार है हमारा। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यानी जो संविधान के जो भी नियम हैं, कानून हैं, वो सभी के लिए समान हैं। ग्यारह मौलिक कर्तव्य भी हैं। सबसे पहला है कि संविधान का पालन करते हुए हमें राष्ट्रगान, राष्ट्रध्वज का सम्मान करना चाहिए। किसी भी स्थिति में राष्ट्रगान के साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती है और उसमें उचित सम्मान देते हुए उसका गायन किया जा सकता है। इसी प्रकार से राष्ट्रध्वज का सम्मान किया जाता है। कहीं भी रास्ते में यदि जैसे छब्बीस जनवरी अभी मनाई गई है और कोई राष्ट्रीय ध्वज यदि आपको पड़ा हुआ मिल जाता है, तत्काल आप उठा के सम्मानपूर्वक उसको अपनी जेब में रख लें और बाद में जो भी उचित उपचार है वो आप करें। ये हमारे मूल कर्तव्यों में से एक कर्तव्य है। दूसरा है स्वतंत्रता संग्राम में जो सिद्धांत बनाए गए उनका पालन करना, भारत की संप्रभुता और अखंडता का पालन करना और उसके लिए जो भी कार्य आवश्यक है वो हमें समय समय पे करते रहना चाहिए। जब आवाहन किया जाए, जब देश को आपकी ज़रूरत हो, यानी कि चाहे वो सार्वजनिक कार्यों में हो, मान लीजिए नदी सफाई है, स्वच्छता अभियान है, जैसे बीच बीच में हमारे प्रधानमंत्री बहुत से अभियान चलाते हैं, उनमें हमको सहयोग करना चाहिए। और आवश्यकता पड़ने पर सीमा पर भी आपको यदि आह्वान किया जाता है तो जाना चाहिए। ये भी मौलिक कर्तव्य है हमारा। जब भाईचारे के साथ रहना, विद्वेष किसी भी स्थिति में नहीं होना चाहिए, चाहे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी, बौद्ध, जैन, हम सभी भाई भाई। हमारे संविधान ने भी भाई भाई सिखाया है और हमको भाई भाई की तरह ही रहना चाहिए। मिश्रित संस्कृति की रक्षा, कभी दीपावली तो कभी होली तो कभी ईद तो कभी हम क्रिसमस, ये सारे त्योहार आपस में मनाते हैं।
प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है कि एक दूसरे की संस्कृति का सम्मान करें, उनका आनंद लें, मिलजुल कर उत्साहपूर्वक सहयोग करें एक दूसरे का। यही हमारी मिश्रित संस्कृति है।
प्रकृति और पर्यावरण का संरक्षण करना भी हमारे मौलिक कर्तव्यों में से एक है। जैसे नदी, आप नदी नहाने जाते हैं मान लीजिए, तो उसके पवित्रता का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। जैसे साबुन, तेल, इन चीज़ों का उधर प्रयोग नहीं करना चाहिए। यदि करते भी हैं आप तो कम से कम वो लीप जो पाउच होते हैं उनको आप अपने जेब में रख के ले आएँ और बाहर उनको डिस्पोज कर दें या जला दें या कहीं ऐसी जगह फेंकें कि वो पुनः नदी में ना जाएं। या आप भंडारा करते हैं जैसे, तो आप भूल कर भी उधर प्लास्टिक या पॉलीथिन इस्तेमाल ना करें। उधर आपको बहुत ज़रूरी है कि आप खकरा या जो पलास के पत्ते से बने पत्तल दोना होते हैं उनका प्रयोग करें, या केला के पत्ते बहुत ही अच्छे होते हैं, इनका प्रयोग करें भंडारे के लिए। वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देना, बहुत से ऐसे अंधविश्वास हमारे समाज में चलते हैं, तो हमारी सरकार ने विज्ञान की पढ़ाई के साथ साथ वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा मिले ऐसे बहुत से कार्य चला रखे हैं। तो हमारा एक मूल कर्तव्य है कि हम वैज्ञानिक सोच के तहत हर चीज़ को देखें, सुनें और समझें, उसके बाद ही उस पर निष्कर्ष निकालें। सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करना, जैसे आपके शहर में, गांव में स्कूल हैं या सरकारी नल हैं या जल प्रदाय करने वाली जो पाइपलाइन है, कुल मिला के जो सार्वजनिक बस स्टैंड है, सार्वजनिक संपत्ति के संरक्षण करना या उनको बचा के रखना, उसको सही हालत में उपयोग करना, ये भी हमारा मूल कर्तव्य है। उत्कृष्टता के लिए प्रयास करना, आप जिस भी स्थिति में हैं उससे अच्छी स्थिति में आपको जाना, ये आपका मौलिक कर्तव्य है। आपको अच्छे से अच्छे सिचुएशन या अच्छे से अच्छी स्थिति आपको प्राप्त करनी चाहिए, चाहे स्वास्थ्य को लेके हो, शिक्षा को लेके हो, बौद्धिक रूप से हो, इन सारी चीज़ों के लिए आपको प्रयास सतत करते रहना चाहिए। ये हमारा दसवां मौलिक कर्तव्य है। और ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य है वो है माता पिता से ये आशा की गई है कि छः से चौदह वर्ष
कि बच्चों को स्कूल भेजना ये आपका मौलिक कर्तव्य है। तो साथियों, ये संविधान में जो मुख्य मेरे मन में एक बहुत दिन से था कि आपसे अपने जो मौलिक अधिकार हैं उनके साथ साथ मौलिक कर्तव्यों की भी चर्चा हो। तो आज आपसे लेता हूँ विदा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।